Hello students, welcome to Adda 247। तो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं आ चुकी हूं आपके सामने आपकी होस्ट एंड दोस्त अस्मिता, कंप्यूटर की एक बेहतरीन सी सीरीज लेकर। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये एक ऐसी वीडियो है कि इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, तो मतलब कुछ भी नहीं आएगा। तो बच्चों, अभी तक आपने कोई प्रिपरेशन नहीं करी है और आप चाहते हैं कि अभी भी मेरी प्रिपरेशन हो जाए कंप्यूटर की, तो बच्चों ये वीडियो बस आप ही लोगों के लिए है। इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आपकी आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम और परेशानियां खत्म हो जाएंगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, फटाफट से आ जाते हैं और फटाफट से इस वीडियो को देख लेते हैं। चलो चलो मेरे प्यारे बच्चों, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि what is fundamental of computer. मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम टॉप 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 लेवल के टॉपिक्स, जिसको आप पढ़ लेंगे आपका एग्जाम ऐसे ही बिल्कुल चुटकियों में क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो बच्चों, इससे बाहर कुछ भी नहीं, अभी तक तो कुछ नहीं पढ़ाया तो आप इस वीडियो को देख लीजिए और बेहतरीन तरीके से आप इसको पढ़ लीजिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स क्या होते हैं। सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं कि डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर क्या है बच्चों। कंप्यूटर बच्चों एक लैटिन वर्ड है, कंप्यूट, कंप्यूट, ठीक है, लैटिन वर्ड है। यहाँ से इसको क्या किया गया, हमने कंप्यूट लिया गया और हमने क्या कर दिया है, इसको कंप्यूटर बना लिया गया है। तो बच्चों ये वर्ड कहाँ से आया है, कंप्यूटर से आया है। तो बच्चों ये क्या है, हमारा कंप्यूटर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। यहाँ से हम इनपुट लेते हैं, यूजर क्या होता है, इनपुट देता है, फिर प्रोसेस होता है, उसके बाद जो भी आउटपुट जो निकल के आता है एज अ यूजर जिसको चाहिए होता है, यूजर को चाहिए होता है, वो आउटपुट हमको मिल जाता है। तो बच्चों मेनली क्या होता है हमारे पास, तीन क्या होते हैं, तीन हमारे मेनली हमारे पास क्या होते हैं बच्चों, तीन प्रोसेस होते हैं, which is input, process and output. तो यहाँ पे क्या होता है, डेटा, यहाँ पे होता है आपका प्रोसेस और यहाँ पे होता है आपकी इंफॉर्मेशन। यहाँ पे इनपुट के फॉर्म में बच्चों क्या करेगा, यूजर आपको क्या करेगा, डेटा देगा, यहाँ पे प्रोसेस होगा और यहाँ पे क्या है बच्चों, ये आपको क्या हो जाएगा, आउटपुट के फॉर्म में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये होता है आपका what is computer, computer आपका ये होता है, ठीक है, इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट। आप देखो मेरे प्यारे बच्चों, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर के बारे में पढ़ेंगे तो बच्चों सबसे पहले क्या होती है, स्पीड। स्पीड क्या होती है बच्चों, अगर हम एक ह्यूमन से इसको कंपेयर करें तो इसकी स्पीड क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, है ना। अब ह्यूमन क्या होता है, इतनी फास्ट फास्ट उसका काम नहीं होता है, एक एज होती है तब बहुत फास्ट काम होता है, थोड़े थोड़े हम ओल्ड होने लगते हैं तो इस तरीके से हमारे काम क्या हो जाते हैं, स्लो हो जाते हैं, जैसे आपने अपने पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स को देखा होगा, है ना। इसी तरीके से बच्चों क्या होता है, कंप्यूटर की जो स्पीड होती है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। क्या होती है, बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। अब बात करेंगे एक्यूरेसी की, तो बच्चों एक्यूरेसी क्या होती है, कंप्यूटर की जो एक्यूरेसी होती है वो बहुत ही हंड्रेड परसेंट इसकी क्या होती है, एक्यूरेसी आती है। अगर हम किसी ह्यूमन बीइंग को काम करने के लिए देते हैं कि चलो आपको ये काम करना है, तो बच्चों उसकी एक्यूरेसी में क्या है, कहीं ना कहीं जो उसकी एक्यूरेसी है नाइन्टी परसेंट, एट्टी परसेंट इस तरीके का उसका काम होता होगा। लेकिन कंप्यूटर का बच्चों क्या है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से उसका वो काम कंप्लीट होता है। अब आती है मेमोरी की बात। आप बच्चों जैसे कि फिर से अगर हम कंपेयर करेंगे ह्यूमन के साथ, तो ह्यूमन को अगर चार काम दे दिए, वो चार काम में से ये दो काम कर लेगा, दो काम भूल जाएगा।
लेकिन इसकी क्या होती है, कंप्यूटर की मेमोरी ऐसी नहीं होती है। कंप्यूटर की मेमोरी क्या होती है, बहुत बढ़िया होती है और बहुत स्टोरेज उसमें होता है कि हम बहुत सारी स्टोरेज उसमें कर सकते हैं, ठीक है। अब होती है वर्सेटिलिटी की मतलब होता है बच्चों के मल्टीपल टास्क वो क्या करता है, एक साथ कर लेता है। अब ह्यूमन क्या होता है, एक काम एक बार में एक ही काम कर पाता है, लेकिन इसमें क्या होता है, कंप्यूटर क्या होता है, बहुत सारा काम एक साथ कर लेता है। अब आती है ऑटोमेशन की बात। ऑटोमेशन में बच्चों क्या होती है कि चीज़ें इसमें क्या होती है, ऑटोमेटिकली हो जाती है। जैसे कि अगर हमने कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किया तो उसके वो जितनी भी उसकी कॉन्फ़िगरेशन है बच्चों, वो ऑटोमेटिकली क्या है, अपने क्या है, अपने सिस्टम के साथ कनेक्ट कर जाते हैं, है ना। तो ये चीज़ आपकी होती है ऑटोमेशन में, ठीक है। जो चीज़ क्या होती है, ऑटोमेटिकली हो जाती है। अब आती है आपकी रिलायबल, रिलायबिलिटी में बच्चों क्या है, अगर आपने एकदम इनपुट दिया बिल्कुल करेक्ट तो आपका आउटपुट भी क्या है बच्चों उस केस में करेक्ट ही होगा। लेकिन आपने इनपुट गलत दे दिया तो आपके आउटपुट में गलती आ सकती है। बट क्या है, कंप्यूटर हमारा बहुत क्या है, बहुत रिलायबल है, क्या है, बहुत रिलायबल है। अब डेलीजेंसी की मतलब आएगी बच्चों कि अगर आपको बहुत सारा काम दे दिया तो आपका जो फोकस है, फोकस है बच्चों, अगर आपको चार काम दे दिए तो आपका फोकस है क्या, आपको वो बोला कि एग्जाम आ रहा है इतना इतना पढ़ लो, तो आपका फोकस क्या है बच्चों, फोकस आपका खराब होगा, आपको उतना पढ़ने का मन नहीं करेगा। आपको दो काम दे दिए, आप कहीं से घूम के आप थक गए, आपको काम करने का नहीं मन करेगा। तो इसी तरीके से कंप्यूटर क्या है बच्चों, इसका कोई भी फोकस खराब नहीं होता, लैक ऑफ कंसंट्रेशन इसके साथ नहीं होता है, तो इसको बोलते हैं हम डेलीजेंसी। इसको जितना काम है ये बिना किसी एरर के अपना काम को करता रहता है, करता रहता है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब आगे देखिए, आगे क्या होता है बच्चों, ब्लॉक डायग्राम क्या है कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम। एक बार ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं, फिर देखते हैं मस्त तरीके से थ्योरी। ब्लॉक डायग्राम बच्चों होता है, पहले आता है इनपुट। क्या होती है पहले इनपुट। कोई भी अगर यूजर अगर कोई भी डेटा देता है तो क्या आएगा, इनपुट के पास आएगा। इनपुट क्या करेगा, मेमोरी यूनिट के पास आएगा। मेमोरी यूनिट में जो भी डेटा होगा उसको स्टोर कर लेगा। फिर क्या करेगा बच्चों, अर्थमेटिकल एंड लॉजिकल यूनिट के पास जाएगा, यहाँ पे प्रोसेस होगा। फिर वो पूरा प्रोसेस करने के बाद बच्चों क्या करेगा, मेमोरी यूनिट को दोबारा दे देगा, ठीक है, जो भी इसका डेटा होगा। उसके बाद बच्चों एज अ इन्फॉर्मेशन की फॉर्म में क्या होगा, एज अ इन्फॉर्मेशन की फॉर्म में वो कर देगा, आपका आउटपुट को दे देगा। अब यहाँ पे जो होता है कंट्रोल यूनिट क्या करेगा बच्चों, जो भी आपके पास वर्क हो रहा होगा, जो भी आपका डेटा होगा उस पर वर्क कर रहा होगा, तो कंट्रोल यूनिट क्या करेगा, अपने सिग्नल से वो पूरी चीज़ों को क्या करेगा, कंट्रोल करता रहेगा, ठीक है। और स्टोरेज एक्सटर्नल डिवाइस, जैसे आपकी एक्सटर्नल डिवाइस हो गई बच्चों, जैसे कि आपका पेन ड्राइव हो गया, मेमोरी कार्ड हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हैं आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेज में आती हैं। तो इस पूरे प्रोसेसर को हम क्या बोलते हैं, पूरे प्रोसेसर को क्या बोलते हैं, सीपीयू बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सीपीयू। सीपीयू क्या होता है, central processing unit. CPU is the brain of the brain of the computer, brain of the computer. अब यहाँ पे बच्चों क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल से देखो, अगर मैंने ये माना, फॉर एग्जाम्पल मान के चलो, अगर मैं मैंने ये माना कि कीबोर्ड मेरा क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड क्या है मेरा, एक इनपुट डिवाइस है। यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन करने को दी, ठीक है, जो भी कैलकुलेशन होगी वो क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको दी फाइव प्लस थ्री, ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे वो जीरो और वन की फॉर्म में अपनी कैलकुलेशन करेगा, ठीक है। अगर जीरो और वन की फॉर्म में वो हमको आंसर देगा, हमें तो पता नहीं चलेगा, हमें तो क्या होगा, पता नहीं चलेगा। लेकिन लेकिन क्या होगा, सिस्टम इस तरीके से आपको देगा जिस तरीके से आपको इनपुट समझ में आएगा। तो ये आउटपुट जो आपका होगा बच्चों वो क्या होगा, मॉनिटर की फॉर्म में आपको दे लेगा। क्या देगा, मॉनिटर की फॉर्म में आपको देगा। तो ये आपका हो जाएगा बच्चों, तो ये आपका हो जाएगा एट, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, एट आपको यहाँ पे शो कर देगा। क्या कर देगा, शो कर देगा। तो बच्चों ये आता है आपका पूरा प्रोसेस होता है, आपका पूरा प्रोसेस आपका बच्चों क्या होता है, पूरा प्रोसेस आपका होता है कंप्यूटर का। अब इसमें देखो बच्चों, अब इसमें क्या होता है, इनपुट डिवाइस क्या होती है, डिवाइस आपकी कीबोर्ड हो गई, माउस हो गई, जो आपको इनपुट दे रही है। आउटपुट आपको प्रिंटर हो गया या विजुअल डिस्प्ले यूनिट हो गई, मतलब मॉनिटर की बात करिए उसने, ठीक है, मॉनिटर हो गया। ये सारी चीज़ें बच्चों क्या होती है, आउटपुट आपको शो करती हैं। कंट्रोल यूनिट में क्या करती है बच्चों, जितने भी आपके सिग्नल जो भी फंक्शन होगा उनको क्या करेगी, कंट्रोल करेगी। मेमोरी यूनिट में क्या होगा, जो भी आपका डेटा होगा, जो भी आपका डेटा इंस्ट्रक्शन होगा वो पहले क्या करेगा, स्टोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा एक प्रोसेस में। जो एक्चुअल प्रोसेस होगा उससे पहले क्या हो जाए, स्टोर हो जाएगा उसमें जाके, मेमोरी में जाके, ठीक है। इसके बाद बच्चों क्या होता है आपका एएलयू की बात करेंगे, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट। अर्थमेटिकल बच्चों क्या होता है आपका एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। और लॉजिकल की बात करेंगे बच्चों तो लॉजिकल हो गया आपका लेस देन, ग्रेटर देन, ठीक है, लेस देन इक्वल टू, ये सब चीज़ आपकी क्या हो गई, आपकी एएलयू में हो गई। सीपीयू क्या है, सीपीयू सब आप प्रोसेस को डन करेगा, आपका इसमें क्या हो जाएगा, कंट्रोल यूनिट करेगा, मेमोरी यूनिट करेगा एंड एएलयू, सारा प्रोसेस इसी में करेगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, सीपीयू सेंट्रल प्रोसेस यूनिट। तो यह सारा प्रोसेस बच्चों क्या करेगा, इसी में डन करेगा। अब क्या होता है, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। जनरेशन आपकी क्या होती है, फाइव टाइप की आपकी क्या होती है, जनरेशन होती हैं। फाइव टाइप की आपकी क्या होती है, जनरेशन होती हैं। नाइनटीन फोर्टी से नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से नाइनटीन सिक्सटी थ्री, नाइनटीन सिक्सटी फोर से सेवेंटी वन, सेवेंटी वन से प्रेजेंट एंड प्रेजेंट से बियॉन्ड और ऊपर तक जाएगी, ठीक है। अब आपको देखो फर्स्ट जनरेशन में बच्चों क्या आया था, आपका वैक्यूम ट्यूब आया था। क्या आया था, वैक्यूम ट्यूब आया था। सेकंड जनरेशन में आया था ट्रांजिस्टर बेस्ड आया था, ठीक है। थर्ड जनरेशन में आपका आया था आईसी बेस्ड। फोर्थ जनरेशन में आपका micro processor and fifth generation में आपका आया था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बेस्ड आया था, ठीक है। जिस तरीके से देखो फर्स्ट में आपका है वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में आपका ट्रांजिस्टर, थर्ड में आपका आईसी, फोर्थ में आपका वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है। अब इस तरीके में अल्ट्रा, इसमें क्या आपका क्या आई थी, एआई, जो क्या है रोबोट पे काम करता है, किस पे, रोबोटिक्स पे काम करता है। आप देखो बच्चों मैं आपके लिए लेके आई हूँ, ये क्या है, वैक्यूम ट्यूब। इस तरीके की ये तीन आपके निकले हुए हैं। ये क्या है, ट्रांजिस्टर। ये क्या है आपका आईसी है, आईसी है जो किसकी मेडअप बनी हुई है बच्चों, जो सिलिकॉन की बनी हुई है। किसकी, सिलिकॉन की बनी हुई है। ये आपकी माइक्रो प्रोसेसर है। देखो इतने सारे नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर से बन के क्या बनता है, ये माइक्रो प्रोसेसर बनता है। ये आपका बच्चों क्या है, एआई, जो रोबोटिक्स पे वर्क करता है। एक इंसान ने क्या किया है, रोबोटिक्स बना दिए हैं। क्या कर दिए, रोबोटिक्स बना दिए हैं। टाइप्स ऑफ कंप्यूटर की बात करते हैं बच्चों। देखो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर होता है, सबसे पहले होता है वो बेस्ड ऑन साइज पे होता है, ठीक है।
इसके बाद होता है बेस्ड ऑन वर्क पे होता है और इसका होता है बेस्ड ऑन पर्पस पे होता है। अब बच्चों सबसे पहले वर्क की बात करेंगे, एनालॉग, डिजिटल एंड हाइब्रिड, ठीक है, तीन टाइप के होते हैं। अब उसके साइज़ की बात करेंगे या फिर हम डिजिटल की बात करेंगे कि डिजिटल कंप्यूटर में क्या होता है, तो होगा super computer, main frame computer, mini computer, micro computer. Micro computer में क्या होता है, desktop, laptop and palm top होता है, ठीक है। इसके बाद होता है आपका general purpose and special purpose, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों अब आप ये देखो कि साइज़ की बात करेंगे, अगर हमने देखा कि जैसे कि देखो कि अगर आप हैं, आप अपनी फैमिली में आपके पेरेंट्स हैं, ग्रैंड पेरेंट्स हैं, तो जो साइज़ की बात बताओ की गई है तो इस तरीके से की गई है। मैं हर बार आपको इसी एग्जाम्पल से देती हूँ जिससे आपको ये चीज़ क्या हो, याद हो जाए, क्या हो जाए, याद हो जाए। तो माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर क्या है, माइक्रो क्या है, आप हैं। माइक्रो कंप्यूटर्स क्या है, आप हैं। मिनी और मेन फ्रेम कंप्यूटर आपके क्या है, पेरेंट्स हैं, क्या है ये आपके पेरेंट्स हैं। और जो सुपर कंप्यूटर वो, वो क्या है, आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, क्या है, ग्रैंड पेरेंट्स हैं। तो क्या होता है ना, आप लोग तो बस ऐसे ही हो नॉर्मल यूज़ के लिए कि हाँ आपकी प्रेजेंस है, आप लोग हो, ठीक है। आपके जो पेरेंट्स होते हैं वो थोड़े ज़्यादा आपसे टैलेंटेड होते हैं, इनके पास ज़्यादा स्पेस होती है। इसी तरीके से ग्रैंड पेरेंट्स आपके होते हैं वो होते हैं सुपर कंप्यूटर। उन्होंने क्या होता है, पूरी दुनिया देखी होती है, सब कुछ उन्हें पता होता है, उन्हें नॉलेज भी सबसे ज़्यादा होती है, हर चीज़ में वो क्या होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बच्चों आती हैं आपकी बेस्ड ऑन साइज़ पे, इस तरीके से इनको याद कर लीजिए। अब देखते हैं बच्चों आगे आपका क्या होता है, एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है बच्चों, ये फिजिकल क्वांटिटी होती है, जैसे आपके इलेक्ट्रिकल वोल्टेज, प्रेशर, टेम्परेचर, ये सारी चीज़ें बच्चों आपकी आती हैं, ठीक है। इसकी जो एक्यूरेसी होती है वो थोड़ी पुअर होती है, किससे, डिजिटल कंप्यूटर से क्या होती है, थोड़ी सी पुअर होती है, क्योंकि डिजिटल क्या होती है बच्चों आपको एक्यूरेट देती है, एंड एनालॉग में बच्चों क्या होता है, आपका आंसर थोड़ा सा अप्रॉक्स में आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका थर्मामीटर हुआ, स्पीडोमीटर हुआ, मल्टीमीटर हुआ एंड पेट्रोल पंप इंडिकेशन हुआ। चलो इस तरीके से आपका बच्चों आती है। डिजिटल कंप्यूटर की बात करेंगे, ये परफॉर्म करता है कैलकुलेशन और लॉजिकल ऑपरेशन, जो कि रिप्रेजेंट क्या करेगा, डिजिट में करेगा, बाइनरी नंबर। बाइनरी नंबर क्या होता है, जीरो और वन में करेगा, ठीक है। तो ये एनालॉग कंप्यूटर, ये आपका होता है डिजिटल कंप्यूटर, जो एनालॉग कंप्यूटर से क्या होता है, थोड़ा सा फास्टर होता है और मोर एक्यूरेट आंसर देता है। क्या करता है, मोर एक्यूरेट आंसर देता है। अब क्या होती है आपके हाइब्रिड में क्या होता है, एनालॉग एंड डिजिटल। इसमें क्या होता है बच्चों, ये this type of combination of digital analogue होते हैं कंप्यूटर, जैसे आपके aeroplane, hospital and scientific applications में यूज होते हैं, जिसमें दोनों का काम होता है, एनालॉग का भी होता है एंड डिजिटल का भी होता है। चलिए आगे आपका कंप्यूटर की बात आई। माइक्रो कंप्यूटर क्या होता है बच्चों, आपके पर्सनल कंप्यूटर में होता है, जो आपके डायरेक्टली घर में या ऑफिस में यूज होते हैं, जैसे आपके डेस्कटॉप, लैपटॉप, पाम टॉप, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी माइक्रो कंप्यूटर में आती हैं। मिनी कंप्यूटर क्या है, ये थोड़ी हायर मेमोरी होती है, ये प्रोवाइड करती है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़ा सा हाई, और जो इसकी कैपेसिटी होती है वो, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है, किससे, माइक्रो कंप्यूटर से ज़्यादा होती है। और ये क्या होता है, एक सर्वर की तरह यूज़ करता है, इसमें मल्टी सर्वर भी होते हैं और हैंडलिंग करता है, मोर इनपुट आउटपुट बहुत ज़्यादा वो यूज़ कर लेता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल होता है I B M seventy, H P nine thousand and etcetera. देखो जिस तरीके से आपको ये मशीन में दिख रहा है, ये आपके होते हैं मिनी कंप्यूटर के। अब आती है मेन फ्रेम कंप्यूटर। ये बच्चों मिनी कंप्यूटर और माइक्रो कंप्यूटर से क्या होते हैं, थोड़े से डिफरेंट होते हैं, ठीक है। क्या होते क्यों होते हैं, क्योंकि ये हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर के होते हैं, ये यूज करते हैं लार्ज स्केल कंप्यूटिंग पर्पज़ के लिए।
ये आपके मल्टी यूज़र में भी होते हैं, मल्टी प्रोसेसर सिस्टम में भी होते हैं, जैसे I C L thirty nine, V A X आपका एट एट फोर टू, ये तो आपके क्या होते हैं, एग्जाम्पल होते हैं। इस तरीके से आप बच्चों मशीन देखो, मेन फ्रेम की ये मशीन देखो आप, तरीके है थोड़ी सी क्या होती है, बड़ी होती है मिनी कंप्यूटर से। अब आते हैं सुपर कंप्यूटर की बात करते हैं बच्चों। सुपर कंप्यूटर क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा फास्टर होते हैं, मोस्ट एक्सपेंसिव कंप्यूटर होते हैं। ये आपके क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं, साइज़ में भी बड़े होते हैं, मेमोरी में भी क्या होते हैं, कंपेयर टू अदर इनकी क्या होती है, ज़्यादा मेमोरी होती है। अगर हम इसको यूज़ करेंगे तो वेदर फोरकास्टिंग और साइंटिफिक रिसर्च में करेंगे। अगर हमारा नॉर्मल कंप्यूटर क्या होता है बच्चों, नॉर्मल कंप्यूटर कहीं पे अर्थक्वेक आ रहा है तो आपको पता चल जाएगा कि अर्थक्वेक कहाँ आ रहा है, आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि हमारा वो नॉर्मल कंप्यूटर सिर्फ नॉर्मल यूज़ के लिए है। तो सुपर कंप्यूटर क्या है, ये सारी चीज़ों को बता देता है। क्या कर देता है, बता देता है। जैसे कि आपके एग्जाम्पल क्या हो गए आपके परम एसेट्रा, ये सारा देखो आपका सुपर कंप्यूटर बच्चों इस तरीके से क्या है आपका सुपर कंप्यूटर है। चलो अब आते हैं जनरल पर्पस के और स्पेशल पर्पस के। जनरल पर्पस में बच्चों क्या है, जैसे आपका लैपटॉप होगा, पीसी हो गया, मतलब वैरायटीज ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। लेकिन स्पेशल पर्पस में बच्चों क्या है, जैसे कि आपको पासबुक की एंट्री करवानी है तो आपका एक स्पेशल पर्पस है कि आपकी उसमें पासबुक लगी, आपने क्या किया, क्यू आर कोड हुआ तो जनरेट हो गया, नहीं तो आपका ओ टी पी आपका फ़ोन में आएगा, आपको वो आपकी पूरी आपकी क्या हो जाएगी, उसमें एंट्री हो जाएगी। तो ये आपके होते हैं कुछ स्पेशल पर्पस जो आपकी सिंगल प्रॉब्लम को ही यूज़ करते हैं। कुछ एब्रीवेशंस देख लेते हैं बच्चों, जैसे ए आई का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, एल लॉग का आपको आपका अर्थमेटिकल लैंग्वेज, ए एल यू का अर्थमेटिकल लॉजिकल लैंग्वेज। ARPANET बच्चों क्या होता है, ये पहला जो इंटरनेट होता है, यहाँ पे क्या होता था, सिस्टम हुआ करता था मॉडल। यहाँ पे पहले क्या हुआ था बच्चों, ट्रांसफर हुई थी, क्या हुई थी, फाइल को क्या हुआ था, ट्रांसफर किया गया था। अब यहाँ पे बच्चों देखो आर्पानेट का क्या है, एडवांस एडवांस रिसर्च क्या हो जाएगी, advance research project agency network. ASCII के बच्चे क्या होता है, American standard code for information interchange. अब यहाँ क्या होता है आपका बेसिक्स क्या होता है, binary all purpose symbolic instruction code होता है, ठीक है। बीसीडी क्या होता है, बाइनरी कोडेड डेसिमल। बायोस क्या होता है, जब सिस्टम ओपन होता है, basic input output system. BPIS क्या होता है, billions of instruction per second, आपका बिट पर बाइट्स पर इंचेस होते हैं, ठीक है। अब इस तरह के डिस्क, कॉम्पैक्ट डिस्क होती है, कॉम्पैक्ट रिकॉर्डेबल होती है, compact disc read only memory, compact disc read and writable, ठीक है। अब कोबोल क्या है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड। सीपीयू क्या है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीआरटी क्या है बच्चों आपका, कैथोड रे ट्यूब, क्या हो जाएगा, कैथोड रे ट्यूब। चलिए डीबीएमएस क्या हो जाएगा आपका, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। अब आपका आ जाएगा डी रैम क्या होता है आपके, dynamic RAM for what, random access memory, क्या हो जाएगा, random access memory. Random access memory बच्चों क्या होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी बच्चों जो क्या होती है वो आपके टू टाइप्स की होती है। क्या होती है, टू, एक तो होती है D RAM that is called dynamic, and एक होती है आपकी स्टैटिक रैम। क्या होती है, स्टैटिक रैम।
ठीक है। डीवीडी क्या होती है बच्चों? डिजिटल वीडियो या वर्सेटाइल डिस्क होती है आपकी, ठीक है। अब आती है आपका E B C D I C का मतलब क्या होता है? Extended, extended binary code decimal interchange code, ठीक है। एनिक क्या होती है बच्चों? ये एग्जाम्पल होता है हमारे फर्स्ट जनरेशन का, क्या होता है? एग्जाम्पल होता है, जिसमें हम बोलते हैं electronic numeric integrator and calculator. E P ROM क्या होती है? Erasable programmable read only memory, ठीक है, जो कि क्या होती है? यूवी लाइट के थ्रू क्या होती है? आपका डेटा को क्या करती है? इरेज करती है। क्या करती है? इरेज करती है। अब आपका क्या होता है? डबल ई की बात करेंगे, एक डबल ई पी रोम होता है बच्चों, तो डबल ई का जो फुल फॉर्म होता है, जिसमें ई का क्या होता है? इलेक्ट्रिकली, क्या होता है आपका? Electrically erasable programmable read only memory is the right answer. FAT क्या होता है? फाइल एलोकेशन टेबल होती है। एफएम क्या होती है? फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन होती है, जो एफएम आप रेडियो में सुनते हैं, ठीक है। फोर्टीन क्या होती है? एक लैंग्वेज होती है जिसका फॉर्मूला ट्रांसलेशन होता है। एफटीपी क्या होती है? फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होती है, ठीक है। जीबी क्या हमारे गीगाबाइट होती है। जीएसआर क्या होता है? गीगा हर्ट्ज। अब जीपीआरएस क्या होता है? जनरल पैकेट रेडियो सर्विसेज। अब जीएसएम क्या हो जाती है आपको? Google system, global system for mobile communication. GUI क्या होती है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ठीक है। अब होता है एचटीएमएल का फुल फॉर्म होता है बच्चों hyper text markup language. HTTP का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगर एचटीटीपीएस हो जाए तो एस का फुल फॉर्म बताओ क्या होगा? अब आप बताइएगा एस का फुल फॉर्म यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है। आईसी क्या हो जाएगा बच्चों? इंटीग्रेटेड सर्किट। जैसे मैंने आपको बताया क्या आता है आपके थर्ड जनरेशन में आता है। क्या आता है आपका? थर्ड जनरेशन में आता है। आईपी क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल। क्या है? Internet protocol. जेपीईजी क्या है बच्चों? ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप होता है, ठीक है। केबी क्या है आपका? किलोबाइट्स। क्या होता है? किलोबाइट। अब क्या होता है? लैन क्या होता है? Local area network. LCD क्या है? लो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एमबी में बच्चों क्या आता है? मेगाबाइट्स। क्या आता है? मेगाबाइट। अब आता है एमआईपीएस का millions of instruction per second, ठीक है। एमपीईजी क्या होता है बच्चों? ये आपका एक्सटेंशन होता है किसका? वीडियो का, ठीक है। मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट आपका ग्रुप। एम डॉस क्या होता है? Microsoft operating system. NIS क्या होता है? Network interface card. अब क्या होता है आपका ओएमआर क्या होता है? Optical mark reader. OS क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ओएसआई क्या होता है बच्चों? ओएसआई लेयर होती है जो, इसमें कितनी लेयर्स होती हैं ये आपको मुझे बताना है, ठीक है। How many layers? Open system interchange interconnection, जैसे क्या होती है इसमें सेवन लेयर होती हैं। कौन कौन सी लेयर होती है? एक आपकी physical layer, data link layer, ठीक है, network layer, session layer, transport layer, presentation layer, और नेक्स्ट आपकी हो जाएगी एप्लीकेशन लेयर। क्या हो जाएगी? एप्लीकेशन लेयर। ठीक है, ये सेवन लेयर्स आपकी होती हैं जिनको आपको क्या करना है, याद करना है, जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है। अब आती है पेन, क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क। क्या होगा? पर्सनल एरिया नेटवर्क। पीसी क्या हो जाएगा? Personal computer. पीडीएफ क्या हो जाएगी बच्चों? Portable document format. P ROM क्या हो जाएगा? Programmable read only memory. जब मैं इसके आगे लगा दूंगी एक और ई तो क्या हो जाएगा आपका? इरेजेबल। क्या हो जाएगा? इरेजेबल। और जब मैं एक और ई लगा दूंगी तो क्या हो जाएगा? डबल ई क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल। तो क्या ये आपके एग्जाम्पल क्या होते हैं? रोम के एग्जाम्पल होते हैं। क्या होते हैं? रोम के सॉरी टाइप्स होते हैं, P ROM, double E P ROM और ई पी रोम। ओके, क्या हो जाएगा? पी रोम, यहाँ हो जाएगा ई पी रोम, यहाँ हो जाएगा double E P ROM. This is the right आपका टाइप्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। रैम क्या होता है? Random access memory. रोम क्या है बच्चों? Read only memory. S Q L क्या होता है? Structure query language. S RAM क्या होती है? Static RAM. RAM forward random access memory. जो मैंने अभी पीछे बताया था कि रैम के क्या होता है बच्चों, दो पार्ट्स होते हैं, स्टैटिक एंड डायनेमिक। और रोम के क्या होते हैं? P ROM, E P ROM and double E P ROM. चलिए अब आपका होता है टीबी क्या होता है बच्चों? टेराबाइट। टीसीपी क्या होती है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ठीक है, अब आती है आपके यू एल एस आई क्या हो जाएगा? Ultra large scale integration. U R L क्या होगा? Uniform resource locator. U S B क्या हो जाएगी? यूनिफॉर्म सीरियल बस। चलिए वैन में क्या हो जाएगा? वाइड एरिया नेटवर्क। ये क्या हो जाएगा? डब्ल्यू लैन में क्या हो जाएगा? Wireless area network. वॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों? एक वायरस होता है। क्या होता है? वायरस होता है, जिसमें क्या हो जाएगा? और write once read many. W W में क्या है बच्चों? World wide web. X M L की बात आएगी तो बच्चों ये क्या हो जाएगा आपका? एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। क्या हो जाएगा? एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसका जो है प्रोनाउन वो ई से स्टार्ट है, लेकिन जब आपका एग्जाम में आएगा तो आपको ई एक्स वाला ई एक्स वाला लगाना है, ना कि आप एक्स से लगा दोगे ना फिर आपको गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, तो एक्सटेंसिबल क्या है? E is the silent. Extensible में क्या है? ई साइलेंट है। इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा? एक्स एच टी एम एल भी आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से extensible hyper text markup language आप इसको लगा देंगे। चलिए नेक्स्ट आगे, स्टोरेज डिवाइस क्या होती है बच्चों? क्या होती है स्टोरेज डिवाइस? क्या होती है? जैसे कि यहाँ पे आप क्या करते हो, अपने डेटा को, अपने रिकॉर्ड्स को क्या करते हो, स्टोर करते हो। पहले के टाइम में क्या हुआ करता था, आपकी डिवाइसेस तो हुआ करती थी, लेकिन उसकी जो आपकी स्टोरेज था वो क्या था, बहुत ही कम कम था। क्या था? बहुत कम कम था। लेकिन अब जो आपके स्टोरेज डिवाइस है उसकी वैल्यू क्या है, बहुत बहुत ज़्यादा है। स्टोरेज कितना है उसका, बहुत बहुत ज़्यादा। पहले के टाइम पे क्या थी, और पेन ड्राइव लेते थे हम दो जी बी, चार जी बी, आठ G B max to max. लेकिन अब क्या है हमारे पास, अब हमारे पास बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्टोरेज आ चुका है। हमारे हार्ड डिस्क में भी एक एक टी बी से दो टी बी तक का स्टोरेज आ चुका है। तो ये सारी चीज़ें बच्चों आपकी होती हैं।
स्टोरेज डिवाइस में क्या है बच्चों, आपको स्टोर कर दिया, पोर्टिंग करती है, एक्सट्रैक्ट कर दिया है फाइल, डेटा फाइल को जितना भी आपको स्टोर करना है या एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है, जितनी भी फाइल आपको एक्सट्रैक्ट करनी है वो सारी चीज़ें उसमें हो जाती हैं। ऑल्सो आपका क्या होता है, स्टोर करता है इन्फॉर्मेशन और डेटा को टेम्प्रेरी भी और परमानेंट भी उसको यूज़ कर लेता है, ठीक है। अब देखो मेमोरी में बच्चों क्या होती है, मेमोरी आपकी होती है, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी को बच्चों मेन मेमोरी ही कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी बोलते हैं, इसको बोलते हैं मेन मेमोरी। और ये क्या होती है बच्चों, वॉलेटाइल नेचर की होती है। क्या होती है? वॉलेटाइल इन नेचर की होती है। और ये क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी आपकी होती है नॉन वॉला नॉन वॉलेटाइल इन नेचर की होती है, इसे हम ऑक्सिलरी मेमोरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सिलरी मेमोरी भी बोलते हैं। तो बच्चों यहाँ क्या होती है, वॉलेटाइल मेमोरी में होती है जब भी हमारा केबल कनेक्शन कट हो जाता है, for example we are working, cable connection cut हो जाता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका डेटा जो लॉस्ट है वो भी हो जाएगा, वो हो जाएगा, डेटा लॉस्ट जो होगा वो हो जाएगा, क्योंकि चीज़ें आपकी सेव नहीं हुई। बट हम नॉन ऑक्सिलरी की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, जब आपकी केबल क्या हुई, कट हुई, तो डेटा क्या हो जाएगा बच्चों, डेटा जो लॉस्ट होगा वो उसका डेटा लॉस्ट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें क्या हो जाएंगी आपकी टेम्पररी नहीं परमानेंटली सेव हो जाएंगी। तो ये इसको क्या बोलते हैं, सेकेंडरी मेमोरी को हम क्या बोलते हैं, एज वेल एज परमानेंट भी बोलते हैं, परमानेंट मेमोरी भी बोल, स्टोरेज भी बोलते हैं। लेकिन ये हमारी प्राइमरी मेमोरी होती है, वो क्या होती है बच्चों, आपके टेम्पोररी भी होती है, ठीक है, ठीक है। अब आपकी जो मेन मेमोरी होती है, मैंने आपको बताया दो टाइप की होती है, एक तो रैम और एक रोम, ठीक है। रैम और रोम मैंने बताया रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है, ये क्या होती है, रीड ओनली मेमोरी। रैंडम क्या है, दो तरीके का होता है, स्टैटिक और डायनेमिक होती है। देखो बच्चों स्टैटिक में क्या होती है, देखो यहाँ समझते हैं पहले। स्टैटिक में बच्चों क्या होती है कि कोई भी अगर आप वर्क कर रहे हो तो वो चीज़ क्या है, फिक्स्ड पे होती है। अगर आप प्रोसेस पी वन, अगर आप अपना प्रोसेस पी वन चला रहे हो तो तब तक आपका जो सिस्टम होगा, आपका जो सी पी यू होगा वो क्या होगा, होल्ड पे होगा। क्या होगा, होल्ड पे होगा। उस टाइम पीरियड में क्या हो रहा था बच्चों, उस टाइम पीरियड में आपकी जो प्रोसेसिंग है जो भी चल रही थी तो उसका जो आउटपुट था वो बहुत लेट हो रहा था। जब तक सीपीयू क्या था, होल्ड पे था, इसका क्या हो रहा था, टाइम वेस्ट हो रहा था। ये चीज़ करने के लिए बच्चों क्या आया, यहाँ पे आई कैशे मेमोरी। क्या आई, इसके बीच में लगाई कैशे मेमोरी। तो कैशे मेमोरी ने बच्चों क्या किया, ऑपरेटिंग सिस्टम जो उसका था प्रोसेसर, उसको क्या कर दिया, बहुत ज़्यादा फास्ट कर दिया। क्या कर दिया, बहुत ज़्यादा फास्ट कर दिया। तो जैसे ही उसने पी वन को प्रोसेस किया उसको आउटपुट तुरंत मिल गया। पी वन का आउटपुट क्या, आउटपुट उसको तुरंत मिल गया, इसको होल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, चाहे वो स्टैटिक में हो चाहे सीपीयू आपका डायनेमिक कंडीशन में क्यों ना हो, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, रिफ्रेश करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती है, ठीक है। लेकिन हम जब डायनेमिक की बात करेंगे, डायनेमिक की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, आपके रिफ्रेश की ज़रूरत आपको बार बार पड़ेगी, पीरियोडिकली आपको क्या करना पड़ेगा, रिफ्रेश उसको करना पड़ जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब जब मैंने बात करी पी रोम की, तो उसके क्या है, रीड ओनली मेमोरी के तीन टाइप है, एक तो पी रोम, ई रोम और डबल ई पी रोम, जो मैंने आपको बताया। ये क्या हो जाएगा, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, आपका erasable programmable read only memory, ये हो जाएगा electrically erasable programmable read only memory. बच्चों इसमें देखो क्या होता है, जब भी आपने देखा होगा कि आप जब भी अपने सिस्टम को ओपन करते हो तो एक ब्लैक कलर की स्क्रीन आती है, तो बहुत ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन आपका सी डी जो भी हार्डवेयर के डिवाइसेस होंगे, प्रिंटर, माउस की, वो सब कुछ आपका सामने लिखा हुआ आ जाता है ना। तो बच्चों इसमें क्या होता है कि जो भी आपकी रैम होती है, जो भी मेमोरी होती है, उसको एक बार आपने रीड करवा दिया, प्रोग्राम उसमें करवा दिया, तो उसको सिर्फ आप क्या कर सकते हो, रीड ही कर सकते हो, राइट नहीं कर सकते। क्या कर सकते हो, राइट नहीं कर सकते। तो ये चीज़ होती है। तो इसको करने के लिए बच्चों क्या हुआ, अगर एक बार, अब एक बार हमने रीड तो करवा दी है ना, एक बार हमने क्या करा, रीड कर ली, राइट करवा दी, फिर हम रीड ही कर सकते हैं। तो उस कंडीशन में क्या हुआ, प्रॉब्लम्स हमें होने लगी। क्या होने लगा, हमें प्रॉब्लम्स का फेस करना, प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। तो उसमें क्या हुआ बच्चों, फिर हमारे पास आया पी, पी आपका हो जाएगा पी रोम आया। क्या आया, पी रोम, जिसमें आया प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। इसमें हमने क्या कराया, प्रोग्राम करवा दिया, एक बार प्रोग्राम करवा दिया तो चेंज नहीं हो सकता। इसके बाद बच्चों क्या आया, ई पी रोम, जो इरेजेबल, जिसको इरेज करने के लिए क्या हुआ, यूवी लाइट की यूज़ करनी पड़ी। क्या करें, यूवी लाइट का यूज़ करना पड़ा। वो क्या था, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था, हर कोई उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहा था। क्या था, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था। उसके बाद बच्चों आपका ई डबल ई पी रोम की बात आई, डबल ई पी रोम की बात आई, electrically erasable programmable read only memory की बात आई बच्चों। उस टाइम पीरियड में क्या होता था कि आपका जो भी है इलेक्ट्रिकली सिग्नल से बच्चों क्या हो रहा था, आपका डेटा को क्या कर रहे थे, इरेज कर रहे थे, उसके बाद उसको क्या कर रहे थे, रीराइट कर रहे थे। तो दोनों केस में ही हो रहा था, इसमें यूवी रेट से आपको क्या कर रहे थे, इरेज कर रहे थे, फिर कर रहे थे उसको रीराइट, फिर उसको रीराइट कर रहे थे दोबारा, ठीक है, लिख दिया, फिर उसको रीड रीड कर रहे थे। तो ये चीज़ें आपकी होती हैं प्राइमरी मेमोरी में आती हैं। दूसरी आती है सेकेंडरी मेमोरी, मैंने आपको बताया इसको ऑक्सिलरी मेमोरी बोलते हैं, नॉन वोलेटाइल इन नेचर के बोलते हैं और परमानेंट भी बोलते हैं। जब भी कोई भी आपका डेटा की केबल को कट कर देंगे तो डेटा क्या हो जाएगा आपका, वो लॉस्ट नहीं होगा। इसी तरीके से बच्चों क्या होगा, आपका मैग्नेटिक टैब होगा। जिस तरीके से आपका पीके मूवी में आपने देखा होगा कैसेट टाइप की होती थी, उसको डैग में लगाया, एक तरफ उसका पहले फिलिंग करवा दी पूरी सारी जो भी थी एक तरफ भर जाती है, फिर उसके बाद जब सुनते हैं तो फिर दोनों तरफ राउंड राउंड होने लगती है, ब्लैक कलर की जो होती है ना। इसी तरीके से मैग्नेटिक डिस्क होती है बच्चों। डिस्क क्या होती है आपका, हार्ड डिस्क और फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क क्या होता है, पहले के टाइम पे चलती थी, बहुत पुराने टाइम पे चलती थी, जिसका स्टोरेज बच्चों केवी केवी के साइज़ का था, बहुत स्टोरेज कम था। और हार्ड डिस्क में क्या होती हैं चीज़ें बच्चों, हार्ड डिस्क में आप क्या हो चुकी हैं, एक टीवी से लेकर दो टीवी तक का आपका क्या हो चुकी है, हार्ड डिस्क आ चुकी है। भाई कितना स्टोर करोगे डेटा, अब आप आराम से करिए, मस्त तरीके से करिए, है ना। अब आती है आपके बच्चों ऑप्टिकल डिस्क। अब क्या होती है ऑप्टिकल डिस्क में क्या होता है, सीडी, डीवीडी, ब्लू रे और एचवीडी। सीडी में बच्चों क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क होती है। क्या होती है, कॉम्पैक्ट डिस्क होती है, ठीक है। आप जो ऑप्टिकल है बच्चों इस तरीके से याद कर लो कि ये क्या है, वो है, गोल है। तो यहाँ पे सीडी, डीवीडी, ब्लू रे और एचवीडी क्या है, ये भी सब क्या है, गोल है। तो सीडी क्या है बच्चों आपकी कॉम्पैक्ट डिस्क जो बहुत ज़्यादा शाइनिंग करती है, ठीक है। और डीवीडी क्या है, जिसमें कम स्टोरेज था, डीवीडी में सीडी से ज़्यादा स्टोरेज हुआ, ठीक है। डिस्क वर्सेटाइल डिस्क, ठीक है, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। अब इसके बाद आया ब्लू रे, जो सिर्फ फाइव टाइम्स मोर इसमें ज़्यादा सामान रखती है, जो ब्लू कलर की होती है, इसमें थोड़ी सी ब्लैकिश कलर की होती है। दोनों तरफ क्या होती है बच्चों, उसमें लोड कर सकते हैं सामान को, जो भी आइटम है आपका रिकॉर्ड है, जो भी डेटा है एक्स वाई जेड, ठीक है। ये आपका क्या ब्लू रे की है, जो ब्लू कलर की होती है, ठीक है। अब आती है इसके बाद आपका एच वी डी, मतलब क्या होती है, होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क, जो बच्चों क्या होती है आपकी गोल्डन कलर की होती है। क्या होती है? गोल्डन कलर की होती है। क्या होती है? गोल्डन कलर की होती है, ठीक है। ये क्या होती है? सबसे ज़्यादा डेटा को क्या करती है? ये स्टोरेज करती है। क्या करती है? स्टोर करती है। सबसे ज़्यादा डेटा को क्या करती है? ये स्टोर करती है। अब इसके बाद आता है फ्लैश मेमोरी। फ्लैश मेमोरी में बच्चों क्या होती है? मेमोरी कार्ड और एक होती है पेन कार्ड, पेन ड्राइव। तो मेमोरी कार्ड आपने देखा होगा कैमराज वगैरह में मेमोरी कार्ड लगती है, शादी वगैरह में आपने देखा होगा तो मेमोरी कार्ड में वो पूरा जो भी रिकॉर्डिंग करते हैं मेमोरी कार्ड में करते हैं, फिर जो उसको चेंज कर लेते हैं। सिमिलरली आपका पेन ड्राइव हो जाती है। पेन ड्राइव पहले कितने कम कम उसमें आती थी, दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी। फिर धीरे धीरे आप क्या है बच्चों, बहुत ज़्यादा ज़्यादा आपका पेन ड्राइव का स्टोरेज भी आने लगा है कि बेहतरीन तरीके से आप क्या करिए, स्टोर करिए उसको आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इतनी बच्चों आपको बात समझ में आ गई पूरी तरीके से। चलिए अब कर लेते हैं कुछ थोड़े से एमसीक्यूज जो आपको क्या हो जाएंगे, देख के मजा आ जाएगा। The heart of the computer, ठीक है, बताइए the heart of the computer कौन सा है, बताइए बताइए बताइए। हार्ट ऑफ द कंप्यूटर क्या होगा बच्चों आपका? CPU, central processing unit is the right answer. Operating system क्या करेगा, मैनेज करेगा, memory, processor, disk input output या ऑल ऑफ द एबव। तो ऑपरेटिंग सिस्टम बच्चों हमारा क्या करेगा, ऑल ऑफ द एबव करेगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। देखो कंप्यूटर क्या कंसिस्ट करेगा, एक CPU, memory, input output unit या ऑल ऑफ द एबव। तो कंप्यूटर क्या करेगा हमारा, इनपुट आउटपुट डिस्क, मेमोरी या CPU, all of the above. तो क्या करेगा, all of the above is your right answer. चलिए आगे देखते हैं, आगे आओ, which of the following is the internal memory. Internal memory कौन सी है? तो मैंने आपको बताया इंटरनल मेमोरी आपकी क्या हो जाएगी, रैम हो जाएगी, रोम हो जाएगी। जब एक्सटर्नल की बात बताएंगे तो क्या हो जाएगी आपकी, सेकेंडरी स्टोरेज हो जाएगी। क्या होगी, सेकेंडरी स्टोरेज, जैसे पेन ड्राइव, सीडी, डिस्क, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब आती है बच्चों आपकी which is not a computer classification. Computer के क्लासिफिकेशन में क्या चीज़ नहीं थी, ठीक है, main frame, max frame, mini और ये नोटबुक, ठीक है। बताओ नोटबुक तो आती है आपके माइक्रो कंप्यूटर में, तो आपका क्या हो जाएगा, max frame is the right answer, max frame is the right answer. चलिए नेक्स्ट बताइए, which of the following memory is needed refreshing, जिसमें आपको रिफ्रेश की जरूरत पड़ती है बच्चों, एस रैम, डी रैम और रोम। एस रैम का फुल फॉर्म क्या है आपका, static, static random access memory. इतनी फुल फॉर्म्स को क्या कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपकी हो जाएगी डायनेमिक रैम, और ये क्या हो जाएगी? Read only, read only memory. तो what is the right answer बताइए। रिफ्रेश करने के लिए ज़रूरत किसको पड़ती है? मैंने आपको बताया था आपके डी रैम को क्या होती है, रिफ्रेश करने की ज़रूरत पड़ती है। फोर्टन का फुल फॉर्म क्या है? फोर्टन स्टैंड्स फॉर व्हाट बताओ? फाइल ट्रांसलेशन, फॉर्मेट, फॉर्मूला या फ्लॉपी? बताइए बताइए। तो राइट आंसर इज व्हाट बताओ मेरे प्यारे बच्चों, फटाफट आंसर बताइए। हम्म तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Formula translation is your right answer. आप बताइए memory can be read only, जिसको रीड करते हैं वो क्या हो जाती है? RAM, ROM, P ROM, E double E P ROM. बताओ, रीड ओनली कर सकते हैं बच्चों, सामने लिखा है रीड ओनली मेमोरी कौन सी होती है आपकी? RAM is the right answer. ROM, sorry ROM. अब क्या होती है डबल ई पी रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Double E P ROM stand for what? तो क्या हो जाएगी आपकी? Electrically erasable is the right answer. अब आ जाएगा मैग्नेटिक टैब बच्चों क्या होती है? Input media, output media, secondary storage media, all of the above. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? Secondary storage is the right answer. Which memory is the example of optical disc? मैंने बोला जो गोल होती है उसमें से हमारा गोल क्या है? मैग्नेटिक टैब गोल है, मेमोरी क्या है, क्या है डीवीडी क्या है हमारी गोल है। तो मैग्नेटिक टैब में क्या हो जाएगा? डीवीडी हो जाएगा। तो मैं आपका ऑप्टिकल क्या हो जाएगा बच्चों? सीडी, डीवीडी, ब्लू रे और एचवीडी, ठीक है, इज योर राइट आंसर. चलिए बेहतरीन। अब नेक्स्ट आपका बच्चों ज़्यादा ख़त्म। तो बच्चों टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, अगर आपको और डिटेल में पढ़ना है, अगर आप चाहते हैं और डिटेल में पढ़ना तो मैं आपको बता देती हूँ, अभी भी आपके पास टाइम है। अगर कंप्यूटर से रिलेटेड दूसरी बात सुन लो, कंप्यूटर से रिलेटेड अगर कोई भी दिक्कत है, कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम है, आप कमेंट सेक्शन में नहीं पूछ पा रहे हैं तो मेरी आईडी ले लीजिए बच्चों, अश्मिता डॉट सिंह, क्या करेंगे, Asmita dot Singh at the rate Adda twenty four seven पे बच्चों क्या करिएगा, मेल कर दीजिएगा, तो आपकी सारी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, दूर हो जाएगी। एक बार आपको कैसे पढ़ना है बच्चों, एक बार डिटेल में कैसे पढ़ना है ये आप देख लीजिए। गूगल पे जाके अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पे क्लिक करके पहली पहली साइट पे क्लिक करिए, ऑल कोर्सेज में जाइए, यूजी पीजी एंट्रेंस पे जाइए, पीजी पे क्लिक करिए, पीजी पे क्लिक करिए। फिर इसके बाद बच्चों ये आपके बैचेस आ जाएंगे, सी ओ क्यू पी इलेवन ट्वेल्व, आपका S C Q P zero nine के लिए अभी भी आप बच्चों आपका पास टाइम है, फटाफट से जाके क्या कर लीजिए, परचेज कर लीजिए, ठीक है, बिना किसी देरी के। आप सोच रहे हो कि तैयारी नहीं हुई है तो आप तैयारी हो सकती है, तो बिल्कुल आपकी तैयारी बिल्कुल हो सकती है बेहतरीन तरीके से। तो मेरे प्यारे बच्चों आप एक बार जाके देख लीजिएगा। और ये आपका बच्चों क्या है, टेस्ट सीरीज भी आपके पास आ गई, टेस्ट सीरीज भी देख लीजिएगा। आपको टेस्ट सीरीज करनी है सी ओ पी क्यू ट्वेल्व की, इलेवन की, सबकी टेस्ट सीरीज कर लेना। और आपका क्या होता है, जो भी आपकी बुक किट होती है, इसमें आपकी बुक किट देख लीजिएगा, पांच बुक किट आपको मिल जाएंगी। एक बार आप देखो ट्वेल्व की करके, तो यहाँ पे आप क्लिक करो, तो यहाँ पे अगर आपको और डिस्काउंट चाहिए, मोर डिस्काउंट के लिए कीबोर्ड निकालो और फटाफट मेरा कोड लिख दो अश्मी ट्वेंटी, तो जिससे क्या हो जाएगा बच्चों, आपको मोर डिस्काउंट मिल जाएगा। बताओ one thousand seventy eight hundred में आपको, सेवेंटी एट में सॉरी, कितनी बुक्स मिल रही हैं? पांच बुक्स मिल रही हैं, कितनी अच्छी बात है। और आपको एक्सपर्ट ने डिज़ाइन किए हैं ये सारी बुक्स पे, ठीक है। इतना अच्छा कंटेंट है, इतना अच्छे क्वेश्चन हैं बच्चों, तो हर ये बच्चों लेट मत करिए और मेरा कोड लगा दीजिए अस्मी ट्वेंटी, ठीक है। मेरा कोड लगा देंगे अस्मी ट्वेंटी। अगर आप मेरा कोड लगाएंगे तो आपको वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी, जिससे कि आपकी और हमारी डायरेक्टली बात हो जाएगी। जो भी आपको प्रॉब्लम होगी हम डायरेक्टली डिस्कस कर लेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों इस चीज़ का फ़ायदा उठाइए, लुत्फ़ उठाइए और फटाफट से क्या करिए, फटाफट से क्या करिए, एनरोल कर लीजिए और बिना किसी देरी के वो कोई टेंशन मत लीजिए। और ऐसी मेरी सीरीज़ आपको कैसी लगी तो एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट बता दीजिएगा कि हाँ मैम आपकी सीरीज़ अच्छी लगी। ऐसी और सीरीज़ के लिए मुझे और कमेंट करिए। तो मेरे प्यारे बच्चों थैंक यू सो मच, मिलते हैं अब अगली वीडियो में।